आपके साथ संजय यादव। खबरों की शुरुआत करते हैं बड़ी खबर के साथ। ये बड़ी खबर इस वक्त Jaipur से आ रही है, जहां पर आमेर के Jaipur में बिजली, आकाशीय बिजली गिरने से बड़ा हादसा हुआ है और वॉच टावर में बिजली गिरने से कई लोग गंभीर रूप से घायल हो गए। घायल हुए लोगों को पहुंचाया जा रहा है अस्पताल और अब तक इस हादसे में तीन लोगों की मौत हो चुकी है। अब तक सत्रह लोगों को पहुंचाया जा चुका है अस्पताल। सूचना मिलने पर मुख्य सचेतक डॉक्टर महेश जोशी भी सक्रिय हो गए। आला पुलिस अफसरों से फोन कर ले रहे हैं जानकारी और प्रशासनिक अधिकारियों को भी किया गया है फोन। एस एम एस अस्पताल अधीक्षक को अस्पताल में तैयारी रखने को कहा गया है। आकाशीय बिजली गिरने से घायल लोगों के उपचार के इलाज के लिए तैयारी के निर्देश दिए गए हैं। बताया जा रहा है कि वॉच टावर पर ये सभी लोग वहां पर जाकर व्यू देख रहे थे, सेल्फी ले रहे थे। उसी दौरान अचानक से बिजली कड़की और यह भी खबर है कि वॉच टावर पर ही यह बिजली गिरी। हालांकि उस दौरान कुछ लोग वॉच टावर से कूद भी नीचे गए और अब तक तीन लोगों के मरने की खबर इसमें है। सत्रह लोग इंजर्ड हो चुके हैं जिनको अस्पताल पहुंचाया गया है। तमाम बड़े अधिकारी और इस वक्त नेता सक्रिय हो गए हैं ताकि जो लोग इंजर्ड हैं उनको तत्काल इस वक्त मेडिकल फैसिलिटीज मुहैया करवाई जा सके। यह बड़ी खबर इस वक्त आ रही है और बहुत बड़ा हादसा यह हुआ है। इस वक्त यह बड़ी खबर सामने आ रही है। Jaipur में आमेर के Jaipur में बिजली गिरने से बड़ा हादसा हुआ है। ये तस्वीरें आप देख सकते हैं, एक्सक्लूसिव एक्सक्लूसिव तस्वीरें इस वक्त आपको दिखा रहे हैं।
आमेर में माउंटे के सामने
राजस्थान Zee Rajasthan पर तस्वीर आप देख सकते हैं जिन लोगों को रेस्क्यू किया जा रहा था जिस वक्त, और बताया जा रहा कि बेहद भीषण बड़ा यह हादसा है और जिस तरीके से यहां पर आ, लोग इंजर्ड हुए हैं या तीन लोगों की जान गई है या जो लोग अपनी जान बचाने के लिए वॉच टावर से नीचे कूद गए थे और कुछ लोग तो बिजली की चपेट में आने के बाद बेसुध होकर वो नीचे गिरे।
भाइयों, ये जिस किसी के भी घर वाले हो, आमेर में माउंटे के सामने बिजली गिर गई है, जिसमें यहाँ कई लोग मर गए हैं।
अब ऐसे में तीन लोगों की जान चली गई है, सत्रह लोगों को फिलहाल वहां से रेस्क्यू किया गया है, लेकिन अभी भी रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है और वहां से जो लोग इंजर्ड हैं, जिनकी जिंदगियां बची हैं, उनको तुरंत उठाकर अस्पताल भेजा जा रहा है।
किसी के भी जानकार हो या घर के हो।
ऐसे में इस अस्पताल में इस वक्त डॉक्टर्स को तैयारी रखने को कहा गया है।
भाइयों, ये जिस किसी के भी घर वाले हो, आमेर में माउंटे के सामने बिजली गिर गई है, जिसमें यहाँ कई लोग मर गए हैं।
महेश जोशी भी लगातार पूरे मामले पर फीडबैक ले रहे हैं। शरद हमारे साथ हमारे सहयोगी जुड़ गए हैं। शरद, पूरी अपडेट क्या है, पूरी जानकारी इस वक्त?
किसी के भी जानकार हो या घर।
देखिए, राजधानी Jaipur में जब मौसम अच्छा हुआ, बारिश होने लगी तो लोग आमेर, जलमहल, नाहरगढ़ वहां पर पहुंचने लगे थे और उस दौरान आमेर को देखने के लिए वहां सामने एक वॉच टावर है जहां से आमेर का पूरा नजारा नजर आता है, वहां पर काफी संख्या में लोग मौजूद थे और उसी दौरान आमेर के जो वॉच टावर है उसके ऊपर ही ये बिजली गिर गई थी, जिसकी वजह से जो लोग वॉच टावर के ऊपर खड़े हुए थे वो नजदीकी पहाड़ियों के ऊपर जाकर के उछल के वहां पर जाकर गिर गए थे, जिनका रेस्क्यू फिलहाल किया जा रहा है। अठारह लोगों को अब तक नीचे लाया जा चुका है, एक और व्यक्ति को भी नीचे लाया गया है, अठारह लोगों को घायलों को नीचे लाया गया है। जो मृतक थे उनमें से एक मृतक के शव को पहाड़ी से नीचे रेस्क्यू करके लाया गया है, दो मृतकों के शव अभी भी पहाड़ी के ऊपर हैं और पुलिस अधिकारियों से हमारी बातचीत हो रही है, उनका ये कहना है कि अभी और ज्यादा मृतक वहां पर हो सकते हैं, मृतकों की संख्या बढ़ सकती है क्योंकि रेस्क्यू चलाया जा रहा है, अंधेरा काफी हो गया है जिसकी वजह से पहाड़ी के अंदर काफी दूर तक दिखाई नहीं दे रहा है, लेकिन फिर भी एस डी आर एफ की टीमें वहां पहुंची हुई है, सिविल डिफेंस की टीमें वहां पर पहुंची हुई है, जो कि पहाड़ी के अंदर अंधेरे जो इलाका है वहां पर भी जाके तलाश कर रही है, सर्च ऑपरेशन चला रही है कि कहीं वहां पर और व्यक्तियों की संख्या ना हो, कोई घायल वहां पर फंसा हुआ ना हो। वो सबसे पहली प्रायोरिटी है कि घायल को जल्द से जल्द अस्पताल पहुंचाया जाए, जिससे कि उसका उपचार किया जा सके, उनकी उसकी जान बचाई जा सके। उसके बाद में पुलिस की कोशिश यह है कि जो मृतक हैं उनके शवों को भी नीचे लाया जाए और शिनाख्त करने की कोशिश की जा रही है, क्योंकि जो मृतक हैं उनकी शिनाख्त भी अभी तक नहीं हो पाई है, तो वो भी पुलिस वहां पर कोशिश कर रही है। दूसरी ओर से एस एम एस अस्पताल जहां पर ले जाया गया है घायलों को, वहां पर डायरेक्शन दे दिए गए हैं कि वहां पर सबसे पहले प्रायोरिटी में रखिए जो लोग वहां पहाड़ी से लाए जा रहे हैं उनका इलाज किया जाए, उपचार में किसी तरह की कमी नहीं रहे। इसको लेकर के जो कई स्थानीय नेता हैं वो भी इस पूरे मामलों मामले को लेकर मॉनिटरिंग कर रहे हैं। और मौके की बात करें तो पुलिस के अधिकारी, प्रशासन के अधिकारी वहां पहुंचे हुए हैं, जो कि निर्देश देते हुए चीजों को सही ढंग से कराने की जल्द से जल्द कोशिश कर रहे हैं कि हादसे में जो लोग घायल हैं उनको सबसे पहले उपचार दिया जा सके। जी
शरद, लेकिन जो लोग जिनकी इसमें मौत हो गई है, ये लोग बिजली की चपेट में थे या फिर वहां से कूदे हैं जान बचाने के चक्कर में, उस दौरान मौत हुई है? और जो लोग इंजर्ड है, क्या कोई बोलने की स्थिति में है, किसी से बातचीत हो पाई जो लोग जिंदा हैं, घायल हैं?
देखिए देखिए जो मृतकों की मौत का मामला सामने आ रहा है उसका कारण ये बताया बताया जा रहा है कि बिजली गिरने से ही करंट लगने की वजह से उनकी वहां मौत हुई है, क्योंकि उनके मृतकों के जो शव थे वहां ऊपर ही जो वॉच टावर था उसके पास में ही वहां पर मिले हैं, जिसके चलते आशंका यही जताई जा रही है कि करंट लगने से मौत हुई है। बाकी पोस्टमार्टम होगा उनका, उसमें दूसरी रिपोर्ट सामने आ जाएगी कि मौत के कारण क्या रहे हैं। वहीं घायलों की अगर बात करें तो घायलों की संख्या ज्यादा नीचे गिरने से हुई है, क्योंकि वॉच टावर इतना बड़ा नहीं है कि काफी लोग वहां पर खड़े रह सके। और जब बिजली अचानक गिरी थी तो वॉच टावर ही नहीं, उसके नजदीक में जो लोग ऊपर जाने की कोशिश कर रहे थे, वॉच टावर के पास पहुंचने की कोशिश कर रहे थे, वो भी बिजली के झटके से पहाड़ी के ऊपर जाके गिरे थे। ऊंचाई काफी ज्यादा है, पहाड़ी में नीचे गिरने से उनको बताया जा रहा है काफी लोगों को चोट आई और वो उसमें घायल हुए हैं। उनको धीरे धीरे अब नीचे लाया जा रहा है और हम तस्वीरें जो दिखा रहे हैं उसमें साफ तौर पर देखा जा सकता है कि एम्बुलेंस वहां पर काफी संख्या में पहुंच गई है और उनमें अब घायलों को एस एम एस अस्पताल भेजा जा रहा है। और जितनी प्रायोरिटी के साथ में हो सकता है एम्बुलेंस में ही उनको प्राथमिक उपचार देने की कोशिश की जा सकती है, क्योंकि सबसे पहले जितना उपचार दिया जा सकता है उससे लोगों की जान बचाई जा सकती है और यही यहाँ पर फिलहाल कोशिश की जा रही है। बाकी सिविल डिफेंस और एस डी आर एफ है जो जुटी हुई है इस अंधेरे में भी कि किसी तरह से कोई घायल व्यक्ति अगर फंसा हुआ है पहाड़ी के अंदर तो उसकी जान बचाई जा सके। जी।
आ, बिल्कुल शरद, मैं आपको रोकना चाहूंगा। इस वक्त ए डी एम नॉर्थ Jaipur मेरे साथ जुड़े हैं बीरबल साहब। आ, सर, पूरे मामले पर क्या इस वक्त आप लोग रेस्क्यू किस तरीके से चला रहे हैं, पूरी अपडेट क्या है, कितने लोग इंजर्ड हैं, कितने लोगों की जान चली गई है और अभी कब तक ये रेस्क्यू चलेगा, क्या सबको वहां से रेस्क्यू करके निकाल लिया गया है?
अभी हमने उन्नीस लोगों को निकाल लिया है वहां से, उसमें दो लोग सीरियस इंजर्ड हैं, बाकी लोग ठीक हैं।
जी।
उनको सबको हॉस्पिटल भेज दिया है
हम्म
फर्स्ट एड देते हुए, और बाकी लोगों की ऊपर तलाश की जा रही है।
हम्म हम्म
हमारी सिविल डिफेंस की टीम वहां लगी हुई है और सारे लोगों की पूरी तलाश होने के बाद ही हम इसको समाप्त करेंगे, ये चलता रहेगा।
हम्म जी।
अभी ये बताया जा रहा है कि पांच सात लोग वहां और हो सकते हैं ऊपर, उनके बारे में पूरी जानकारी हम कर रहे हैं।
कित जी। कैजुअलिटी कितनी हुई है और अभी जो लोग इंजर्ड हैं क्या उनकी स्थिति गंभीर है?
दो लोगों की स्थिति गंभीर दिख रही है प्रारंभिक रूप से, बाकी तो हॉस्पिटल बता रहे इंजरी हुई है, बाकी डेथ किसी की भी नहीं हुई अभी तक, तो जानकारी में नहीं है।
जी।
बाकी ऊपर और तलाश कर रहे हैं, ऐसी क्या सूचना मिलेगी तो बताएंगे आपको।
एक्चुअली जो हमारे सहयोगी थे वो बता रहे थे कि ऐसा लग रहा था कि करंट के झटके से लोग दूर छिटक कर भी गिरे हैं। जिस इलाके में, जिस एरिया में लोग गिरे हैं वहां पर अंधेरा है, तो ऐसे में व्यवस्था और मजबूत की जा रही है।
नहीं, वो ड्रैगन ड्रैगन लाइटों से हम ढूंढ रहे हैं उनको, पूरी तलाशी लेंगे पूरे एरिया की।
कैसे सबको ढूंढा जा? जी हाँ ठीक है सर, धन्यवाद हमसे जुड़ने के लिए। और साफ तौर पर यह है कि पूरी तलाशी ली जा रही है और सारी व्यवस्थाएं की जा रही है ताकि कोई भी वहां पर अगर इंजर्ड है या डेड बॉडी है तो उसको तुरंत निकाला जा सके। लेकिन जो खबर है कि दो से तीन लोगों की मौत की खबर इस वक्त पुष्टि हो चुकी है। जैसा कि शरद ने भी बताया कि तीन लोगों की जान चली गई है। इसके अलावा सत्रह अब जो अधिकारी हमारे साथ जुड़े थे इनका कहना उन्नीस, ऐसे में उन्नीस लोगों का रेस्क्यू किया जा चुका है, जिनमें दो की हालत बेहद गंभीर क्रिटिकल बताई जा रही है और इनको भी करंट का झटका लगा है, झुलसे ये भी हैं। और शरद, और कोई अपडेट इस वक्त मिल पा रही है? जैसा कि ए डी एम साहब ने कहा कि अभी दो तीन घंटे लग जाएंगे रेस्क्यू में और हम लगातार कोशिश कर रहे हैं उस अंधेरे वाले इलाके में भी कि कोई छूट ना जाए।
बिल्कुल, एस डी आर एफ के अधिकारियों से हमारी बातचीत हुई, उनका यही कहना है कि रात को जितनी देर तक हो सकता है, जब तक पूरी तरह से संतुष्टि नहीं मिल जाती कि कोई व्यक्ति वहां पर नहीं है, तब तक रेस्क्यू चलाया जाएगा। रात होने की वजह से रेस्क्यू अंधेरे की वजह से अधूरा नहीं छोड़ा जाएगा। तमाम इस रात को ऑपरेशन चलाने के लिए जो संसाधनों की जरूरत होती है वो वहां पर एस डी आर एफ की ओर से मंगा लिए गए हैं कि कोई व्यक्ति गलती से भी वहां घायल अवस्था में ना रह जाए, जिसकी वजह से उसकी पहाड़ी में रहने की वजह से जान चली जाए, ऐसा ना हो, इसका ध्यान वहां पर फिलहाल रखा जा रहा है। और पुलिस की ओर से जब हमारी बातचीत हुई तो उन्होंने अभी तक तीन लोगों की मौत होने की बात कही है। हालांकि कहा जा सकता है कि आधिकारिक रूप से पुलिस और प्रशासन सामने आकर के कोई भी मौत की पुष्टि करते हुए नजर नहीं आ रहे हैं, लेकिन एक व्यक्ति के शव को नीचे लाया जा चुका है, उसको मोर्चरी भी भेजा जा चुका है और दो लोगों के शव की आ, का बताया गया है कि अभी भी ऊपर वहां पर मौजूद हैं, जिनके शव को नीचे लाने का प्रयास किया जा रहा है। तो फिलहाल तीन लोगों की मौत की इस पूरे घटना में अभी बात कही जा रही है। साथ ही जिस तरह से घायल हैं उनको लगातार नीचे लाया जा रहा है। उन्नीस लोगों को अब नीचे लाया जा चुका है और भी अगर कोई घायल वहां पर मिलता है तो उनको लाने की कोशिश की जा रही है।
शरद, चूंकि अभी आज ही एक तरह से अनलॉक किया गया है वीकेंड को भी, और ऐसे में इतनी बड़ी आबादी या फिर इतने बड़े लोग एक साथ इकट्ठा हो गए थे, क्या ये पहले रोका जा सकता था लोगों को वहां पर जाने से?
देखिए, काफी दिनों से जयपुर की बात, जयपुर से ही पूरे राजस्थान की बात करें तो गर्मी का काफी प्रकोप था और आज अचानक से मौसम बदला था। आ, मौसम के बदलाव के साथ ही लोग घर से बाहर निकलने लगे थे। पुलिस को, प्रशासन को पहले से आशंका नहीं थी कि अचानक से इस तरह से मौसम बदलेगा और लोग घरों से इतनी संख्या में बाहर निकलेंगे, तो पहले से वो इंतजाम खास तौर पर वहां जाने से रोकने के लिए नहीं किए गए थे और इसी वजह से कहा जा सकता है कि काफी दिनों से लोग घरों में थे और जैसे ही ये मौसम बदला तो अचानक लोग वहां पर पहुंचे और सिर्फ आमेर ही नहीं बल्कि नाहरगढ़ पर भी लोगों की भीड़ नजर आ रही थी शाम के दौरान। जलमहल पर जो पाल है वहां पर भी काफी लोग देखे जा रहे थे। दिन भर आज पर्यटन स्थलों पर भी लोगों की काफी आवाजाही थी और इसी के चलते कहा जा सकता है कि जो पहाड़ी के ऊपर लोग आज पहुंचे थे काफी संख्या में और उसी दौरान ये हादसा हो गया और इसमें लोग वहां पर घायल हो गए।
हम्म
अगर पर्यटकों की संख्या आप सही करें, अगर ज्यादा नहीं होती, पहले से रोकने की कोशिश की जाती तो शायद इतना बड़ा ये हादसा नहीं होता, लेकिन काफी लोगों की संख्या वहां होने की वजह से इस तरह का हादसा सामने आया। लेकिन फिलहाल अब कह सकते हैं कि पुलिस प्रशासन जुटी हुई है कि किसी तरह से लोगों की जो घायल है उनकी जान बचाई जा सके।
अभी कितना वक्त लग सकता है पूरे रेस्क्यू में?
देखिए, एस डी आर एफ की माने तो लगभग अभी भी ढाई से तीन घंटे उनकी तरफ से रेस्क्यू चलाया जाएगा। उसके बाद में जो रेस्क्यू टीम है वो जाकर के आसपास के इलाके को खंगालेगी, देखेगी कि कोई व्यक्ति वहां पर नहीं हो। ढाई से तीन घंटे बाद में पूरी तरह से तसल्ली हो जाती है टीम को, संतुष्ट हो जाती है एस डी आर एफ की टीम, सिविल डिफेंस की टीम, तब जाकर के रेस्क्यू बंद किया जाएगा। नहीं तो उम्मीद जताई जा सकती है कि कम से कम तीन घंटे फिलहाल और रेस्क्यू वहां पर चलाया जा सकता है।
क्योंकि जिस इलाके में ये बिजली गिरी है, क्या उसके आसपास भी जो लोग वहां पर इकट्ठा थे उनको भी ढूंढा जा रहा है, वो लोग सुरक्षित हैं? शरद, मैं एक सेकंड आपसे आपको रोकना चाहूंगा। महेश जोशी जिस वक्त हमारे साथ फोन लाइन पर खुद हैं। महेश जी, वाकई में ये बहुत दुखद घटना इस वक्त सामने आ रही है, बड़ा हादसा हो गया। खबर यह है कि आप भी लगातार इस पूरे मामले पर अपडेट ले रहे हैं। पूरी जानकारी जो आपको मिल पाई है, मैं चाहूंगा कि आप Zee Rajasthan से साझा करिए, कितने लोग इंजर्ड हैं और कैसी व्यवस्था की जा रही है जो लोग घायल हैं।
देखिए, अभी तक वो उन्नीस बीस लोगों का एस एम एस हॉस्पिटल लाया गया है और कुछ लोग रास्ते में हैं।
जी जी
ऐसी जो जानकारी मिल रही है कि दस बारह लोग कम से कम और रास्ते में हैं, लेकिन लगातार चूंकि अंधेरा है, ऊंचाई है, वहां से लोगों का पता नहीं लग रहा है कि कितने लोग ऊपर फंसे हुए हैं।
हम्म हम्म हम्म
सबको निकालने की कोशिश की जा रही है और तीन लोगों के अभी तक यहाँ डेथ की सूचना है।
हम्म
कुछ गंभीर है, कुछ साधारण चोटें हैं, लेकिन सबका इलाज जो है यहाँ पे एस एम एस हॉस्पिटल में।
हम्म हम्म
हम सब लोग अभी एस एम एस हॉस्पिटल में हैं। मैं हूँ, अमित कागी साहब हैं, हमारे एस एम एस के सुपरिंटेंडेंट साहब हैं, सारे डॉक्टर साहिबान हैं और कोई इलाज में किसी प्रकार की कोई लापरवाही, कोई कमी नहीं होनी चाहिए।
हम्म चूंकि वो पहाड़ी इलाका है और नीचे वॉच टावर के नीचे कुछ दूरी पर अंधेरा ही अंधेरा पूरा है, तो क्या रेस्क्यू वाकई?
ये प्रॉब्लम आ रही है, बारिश बारिश से फिसलन है, ऊंचाई है, और अंधेरा है, तो इसलिए राहत कामों में
हाँ हम्म जी। तो क्या ये रेस्क्यू रेस्क्यू दो तीन घंटे में खत्म हो जाएगा या वक्त लगेगा अभी?
नहीं। देखिए, अब ये रेस्क्यू ऑपरेशन को कल दोपहर तक चलना, कल सुबह तक तो चलना ही चाहिए, क्योंकि कोई भी एक भी आदमी अगर फंसा फंसा नहीं रह जाए, इस बात की जब तक सारी संभावनाओं को तलाश नहीं लिया जाएगा तब तक राहत कार्य चलता रहेगा।
हाँ, हाँ। अभी मेरे साथ ए डी एम उत्तर जयपुर जुड़े हुए थे, उन्होंने कहा कि दो चार लोगों की स्थिति क्रिटिकल है और उनको भी तुरंत इलाज के लिए पूरी तैयारी की जा रही है। क्या आप आप जब पहुंचे वहां पर हैं?
हाँ, नहीं, अस्पताल में है सब लोग, हम हॉस्पिटल में है।
जी।
तीन कैजुअलिटी हो चुकी है, तो तीन चार लोग सीरियस हैं, उनका इलाज चल रहा है।
हाँ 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 हाँ
और जो अभी सीरियस नहीं है उनका भी पूरी देखभाल की जा रही है, क्योंकि पहाड़ों पहाड़ों में गिरे हैं, किसी को अंदरूनी चोट नहीं हो, कोई बात नहीं हो, तो बिल्कुल मुतमईन होने के बाद ही उनको छुट्टी दी जाएगी।
हाँ। सर, एक और सवाल है कि चूंकि आज ही आज ही अनलॉक एक तरह से पूरा पूरा राजस्थान हुआ है वीकेंड को लेकर, इतनी बड़ी संख्या में वहां पर लोग पहुंच गए थे, क्या इनको रोका जा सकता था अगर पहले से थोड़ी सतर्कता रही होती?
देखिए, अचानक लोग पहुंचे हैं, सबसे ये अपील है लोगों से कि भीड़ भाड़ वाली जगहों पर ना जाएं, अपने आप को सुरक्षित रखें।
हम्म हम्म हम्म
सिर्फ ए, हम चूंकि ये एक भावना भी होती है, बहुत दिन से लॉकडाउन था, लोगों को आज छुट्टी मिली तो लोग पहुंच गए, लेकिन सब लोगों को सावधानी रखनी है कि भीड़ भाड़ ना करें, अपने आप को सुरक्षित रखें, दूसरों को सुरक्षित रखें, अपनों को सुरक्षित रखें।
हम्म हम्म हम्म। ठीक है महेश जी, धन्यवाद हमसे जुड़ने के लिए और ये तमाम जो है कि जानकारी साझा आपने की है। और अच्छी चीज़ ये है कि अस्पताल में तुरंत व्यवस्था की गई है, जो लोग इंजर्ड पहुंच रहे हैं उनका तुरंत मेडिकल ट्रीटमेंट उनका किया जा रहा है ताकि उनकी ज़िंदगी को बचाया जा सके।
आमेर में माउटे के सामने बिजली गिर गई है। भाइयों, ये जिस किसी के भी घर वाले हो, आमेर में माउटे के सामने बिजली गिर गई है, जिसमें यहाँ कई लोग मर गए हैं। किसी के भी जानकार हो या घर के हो,
ऊपर जाओ, ऊपर और लोग यार, ऊपर जाओ, ऊपर जाओ।
भाइयों, ये जिस किसी के भी घर वाले हो।
तो आपसे भी ये अपील ज़ी राजस्थान भी करता कि अगर आप इन चेहरों को पहचानते हैं तो आप अगर आपके जानकार हैं तो कृपया उनके घर वालों को आप भी सूचित करिए, क्योंकि यहाँ पर टूरिस्ट के तौर पर पास के ज़िलों से भी लोग आए थे, जयपुर के लोग भी आए थे और बारिश का मौसम था, ऐसे में लोग वहाँ पर पहुँच गए थे उस बारिश के मौसम का एक तरह से आनंद लेने के लिए। लेकिन उसी दौरान नहीं पता था इनको, किसी को नहीं पता था कि यह हादसा हो जाएगा। आकाशीय बिजली गिरी और जिसमें फिलहाल तीन लोगों की मौत हो गई है। सत्रह से उन्नीस लोग इस वक्त रेस्क्यू किए गए हैं, जो लोग इंजर्ड हैं उनको अस्पताल में पहुंचाया गया।
तो Jaipur की तस्वीरें हमने आपको दिखाई है। शाम का वक्त था जब ये हादसा हुआ।